हेलो दोस्तों कैश्विव आज बना हूंगा मैं गाजर का हलवा आप देख सकते हैं दोस्तों बिल्कुल सिंप्ल तरीकी से आपको ज्यादा सामन लाने की भी जुरत नहीं है आप देख सकते हैं कितना अच्छा बन रहा है तो चलो दोस्तों बनाना स्टार्ड करते हैं मैंने आप दो केजी लाल वाली गाजर लारकी है लाल वाली ही गाजर लाएं गाजर के हलवे के लिए सबसे बैस्ट रहती है दोस्तों सबसे पहले हम गाजर को दोईंगे अच्छे से तो साप हो जाएगी तो देख सकते हैं और धोलने के बाद चलेंगे एक बार गाजर को अच्छे से चलेंगे आप देख सकते हैं दोस्तों एक बार पूरा गाजर चलेंगे दोस्तों गाजर को अच्छे त्रेकित से चलना है अब कुद्धू कत्स की मदद से गाजर को हम ग्रेट करेंगे अच्छे से आप देख सकते हैं दोस्तों गाजर को अच्छे से ग्रेट करेंगे इसमें ज्यादा मोटे पीस होने चाहिए इससे हमें दिक्कत हो जाएगी अगर दुस्तों आप इस रिस्पी से अगर आप गाजर का हलवा बनाते हैं तो आपका गाजर का हलवा बिल्कुल टेश्टी बनेगा आप देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा त्रेके से यहां पर ग्रेट हो रहा है तो आप देख सकते हैं दोस्तों गाजर तो पूरा छिल लिया है बट अभी ग्रेट पूरा नहीं हुआ है इसको हम पूरा ग्रेट करेंगे उसके बाद देखना दोस्तों कि गाजर का लवा कैसे बनता है तो थोड़ा ही गाजर रह गया आप ग्रेट करने के लिए आप देख सकते हैं यह देखो कितना अच्छा और बढ़िया तरीके से गाजर ग्रेट हो रहा है दोस्तों गाजर को अच्छे से ग्रेट करना है जिससे हमें कोई दिख करना हो तो कि दूस्तों कितना अच्छा Ad grandpa ग्रेट किया एक आज है वे तो सुझा अध। I should kullas consort हमारा ग्रीट पूरा हो गया है आप देख सकते हैं दोस्तों तो लो दूस्तों वाढ़ा का रचाल करते है दोस्तों और नन्य से फिद्म भच्यों के यहां पर कड़ाई लाई जा रही है तो चलो दोस्तों अब बनाना इस्टार्ड करते हैं कि सबसे पहले हम गैस को दिलाएंगे और यह हमारे गैस जल गई है कडाये को हम अच्छे से गराम करेंगे गराम करने के बाइज में डालेंगे घी आप देख सकते हैं दोस्तों अब इसमें हम डालेंगे बटर आप चाये तो ओनली घी भी डाल सकते हैं एक पीस हो डालेंगे और इसको अच्छे से गरम कर देंगे आप देख सकते हैं गहीं पीगल गया है अब इसमें एड़ करेंगे हम दोस्तों गाजर और इसमें गाजर को डाल देंगे और यह हमने सारा गाजर इसमें डाल दिया है अग aised गाजके अब इसको अच्छे से भूण देंगे कि अच्छ है अच्छे से टोस कर देंगे इसको आफ दोस्तों आपको कैंशी लेकी हमारी territ मीmel करना सद्री करना सब्सक्राइब करना दोस्तों इसको हम अच्छे से भूण देंगे आप देख सकते हैं दोस्तों पहले से थोड़ा काफी मेल्ट हो गया है गाजर तो इसी तरह के से इसको घुमाते रहें अब दोस्तों इसमें डालेंगे हैं मावा आप देख सकते हैं दोस्तों है इसमें हम मावा डालेंगे ऑब है कि और मावा डालने के बाद इसमें डालेंगे हम चीनी और हमने चीनी डाल दी है और यह हमने इसमें चीनी भी और डाल दी है थोड़ा मावा इसमें हो डालेंगे हम जिससे कि हमारा गाजर के हल्वे में अच्छा सा टेस्ट आ जाए तो आप देख सकते हैं दोस्तों पहले से हमारा गाजर कुछ अच्छा से मैट हो गया है आप देख सकते हैं कि आप चाहे तो दोस्तों इसमें काजो किसमेश बादाम पिस्ता ड्राइफ रूट्स वगएरा डाल सकते हैं कि तो देखो दोस्तों कितना अच्छा लग रहा है अब यह हमारा गादर कालवा और इसको अच्छे से भूनते जाएंगे अब इसमें डालेंगे दोस्तों हम दूद आप चाहिए ठंडा डूद डाले या गरम दूद डाले कोई दिक्कत नहीं है हमने हाल पिल और ठंडा ही लिया है तो इसमें देरे-देरे दूद डालते जाएंगे आप देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा लग रहा है तो यह मनें इसमें दूद डाल दिया है अब दूद डालने के पाद अच्छे से मिक्स कर देंगे और तोड़ा आंस तेज कर देंगे और पकाते रहेंगे जब तक घड़ा नहों हो जाए तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा हमारा घड़र का हलवा आप भी इसी रिष्प के इसाप से बनाएए और गाधर के हलियों को अछी से हिलाते जाना है नहीं तो नीचे लग सकता है कि色ण आप देख सकते हैं तो पहले से कापी अग़ा भी हो गया है तो दोस्तों देख सकते हैं आप कितना बड़िया बन रहत है दोस्तों कि इसमें डालेंगे थोड़ा घी जिससे और भी अच्छा फलिवर आ जाए आप देख सकते हैं दोस्तों तो दोस्तों कैसे लगा आपको मेरी रिस्पी लाइक शेयर और कमेंट्स जरूर करना तो अब फाइनली हमारा गाजर का हलवा तेहार है देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा बन रखा है तो चलो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में